आज आये हैं हम कासा ग्रान बिल्डर के प्रोजेक्ट पर और प्रोजेक्ट का नाम है कासा ग्रान गोलवार दोस्तों ये प्रोजेक्ट आपको पढ़ता है हैनूर में रोड पर और ये जो पुरा प्रोजेक्ट है दोस्तों ये एक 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 अपाट्मेंट प्रोजेक्ट है औ और यह जो पूरा प्रोजेक्ट है दोस्तों यह 7.67 निकर्ट के लाइंड पर फैला हुआ है और यहां पर आपको टोटल 528 युनिट्स मिल जाएंगे तो दोस्तों यहां पर जो युनिट्स अवेलेबल है वो है 1, 2, 3 and 4 बीएजके युनिट्स हाला कि 3 और 4 बीएजके युनिट्स यहां पर completely sold out हो चुके हैं तो यहां पर जो अभी availability है वो है 1 और 2 बीएजके युनिट्स की तो दोस्तों यह जो आप देख रहे हैं मेरे सामने यह है एक 2 बीएजके model प्लाइज जिसका मैं आपको एक quick tour देने वाला हूँ तो दोस्तों यह है आपका 2 बीएजके युनिट और जो इसका एरिया है दोस्तों वो है 1100 स्कॉयर फीट 1100 स्कॉयर फीट तो दोस्तों जैसे हम यहां एंटर होते हैं हमें यह एक चीज कासा ग्रेंड बिल्डर्स के प्रोजेक्ट पर देखने को मिल जाती है कि यह एक टीप वुड़ वुड़ेंड डोर हमें यहां पर प्रोवाइड किया जाता है दोस्तों जिसके साथ ही हमको मिलता है एक डिजिटल लॉक तो दोस्तों यह है आपका स्पेशियस लिविंग रूम जो कि आपको आता है अटैस्ट बालकनी के सार तो दोस्तों यह आपका साइज है वह अप्रोक्सिमेटल आप देख सकते हैं शेवाइनों का है और दोस्तों यह हो गया आपका डाइनिंग स्पेस और जिसके आगे ही आपको मिलता है एक शांदार किचन और दोस्तों यह जो ग्रैनाइट आप देख रहे हैं यह स्टेशन से ग्रैनाइट स्टेशन यह बिल्डर यह प्रोवाइड कराते हैं जो दोस्तों किचन का साइज है वह लगबख 7-11 गा कि यह महां आपको यहां किटरूम सिखाता हूं दोस्तों है यह अपका पहला वेडरों सरिफ ऊपर आटेश्ट वस्ष्रूम के सब्सित्स तो जो पर्टूम का सइस बेडरों यह लगपख देश्क भए 11 व्या ँजय करूआ पर जाते हैं दोस्तों यह हैं विये आपका दूसरा पर was next लीज्द उसे और यहां की जब जो प्रोजेक्ट है दोस्तों वहां पर कि हर घर में एक डीम प्रोशुरारा आप फिलिप्स की तरब से है दोस्तों कि यह आपका मास्टर बेट्रूम जो कि आता है आपको एक अटेश्ट वाश्रूम के साथ और यहां के जो लाइट से दोस्तों जैसा कि आपने देखा अपने आप जल गए कि सेंसर वाले लाइट सेंगे दोस्तों तो यह जो पुरा प्रोजेक्ट है दोस्तों यह लगबक साथ एकड की जमीन पर पहला हुआ है 7.67 एकर्स की जमीन पर और अगर मैं प्राइजिंग की बात करो दोस्तों यहां पर जो टू भी एज के यूनिट्स है उसकी प्राइजिंग शुरू होती है 80 लैक ओनवर्ड से 80 के उपर से और जो वन भी एज के है दोस्तों वो 55 लैक रुपीस के उपर से इसकी प्राइजिंग शुरू होती है और जो टू भी एज के यूनिट्स है दोस्तों उसमें आपको कॉंफिग्रेशन से मिलेंगे टाइप्स वो होंगे 1100 स्कॉर फीट से 1200 स्कॉर फीट और वन भी एज के में आपको मिल जाएंगे 600 से 700 स्कॉर फीट की जगत और दोस्तों यह जो लोकेशन है मनेत अटिक पार्क से केवल 15 मिनिट की दूरी पर पड़ता है और जो पोजेशन देट है दोस्तों वो इसी साल डिसंबर 2023 का है